प्यारे बच्चों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सभी अपने अपने घरों में सुरक्षित एवं कुशल होंगे। बच्चों, आज हम चाँद से गप्पे लड़ाएँगे, चाँद से बातचीत करेंगे। आप समझ गए होंगे मैं क्या बात कर रही हूँ। हाँ, आज हम आपकी पुस्तक का पाठ चार, चाँद से थोड़ी सी गप्पें पढ़ने वाले हैं। इसके कवि हैं शमशेर बहादुर सिंह। क्या होती हैं गप्पें? आप जानते हो? आप भी अपने मित्रों से गप्पे मारते होगे। गप्पे का अर्थ है खूब सारी बातें करना। जब आप अपने मित्र से या किसी और व्यक्ति से खूब सारी बातें करते हैं और विचारों का आदान प्रदान करते हैं, इसे गप्पे लड़ाना कहते हैं। इस कविता में बच्चों, कवि कल्पना करते हैं कि एक छोटी सी लड़की आप जैसी चाँद से गप्पे लड़ा रही है। आपको तो पता है, चाँद से, सूर्य से, हवा से, बादल से हम बातें नहीं कर सकते। तो कवि कल्पना करते हैं कि लड़की चाँद से बातें कर रही है। वह चाँद से कहती है कि आपने तारों जड़ा आकाश पोशाक की तरह पहन रखा है और इसमें से केवल आपका मुँह ही नज़र आता है, जो कि गोल मटोल है और गोरा चिट्टा है। वह चाँद के घटते बढ़ते आकार का कारण समझ नहीं पा रही। उसे लगता है कि चाँद को कोई बीमारी है, जिसकी वजह से वह तिरछा या टेढ़ा नज़र आता है। तो आइए कविता पढ़ते हैं और उसके बाद हम बहुत सारी गप्पे मारेंगे, ठीक है? तो चलिए। चाँद से थोड़ी सी गप्पें, दस ग्यारह साल की एक लड़की। क्या कहती है वह? गोल हैं खूब मगर आप तिरछे नज़र आते हैं जरा। आप पहने हुए हैं कुल आकाश तारों जड़ा, सिर्फ़ मुँह खोले हुए हैं अपना गोरा चिट्टा गोल मटोल।
अपनी पोशाक को फैलाए हुए चारों सिमत आप कुछ तिरछे नज़र आते हैं, जाने कैसे। खूब हैं गोकी। वाह जी वाह, हमको बुद्धू ही निरा समझा है। हम समझते ही नहीं जैसे कि आपको बीमारी है। आप घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और बढ़ते हैं तो बस यानी कि बढ़ते ही चले जाते हैं, दम नहीं लेते हैं जब तक बिल्कुल ही गोल ना हो जाएँ, बिल्कुल गोल। यह मरज आपका अच्छा ही नहीं होने में आता है। तो कितनी बढ़िया कविता थी बच्चों, अच्छी लगी आपको? चलो अब हम सब मिलकर साथ इस कविता को पढ़ेंगे। एक पंक्ति मैं बोलूँगी और मेरे बाद एक पंक्ति आप बोलेंगे, ठीक है? तैयार हो? चलिए शुरू करते हैं। गोल हैं खूब मगर आप तिरछे नजर आते हैं जरा। आप पहने हुए हैं कुल आकाश तारों जड़ा, सिर्फ मुंह खोले हुए हैं अपना। गोरा चिट्टा गोल मटोल। अपनी पोशाक को फैलाए हुए चारों सिमत आप कुछ तिरछे नजर आते हैं जाने कैसे। खूब हैं गोकी। वाह जी वाह, हमको बुद्धू ही निरा समझा है। हम समझते ही नहीं जैसे कि आपको बीमारी है। आप घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और बढ़ते हैं तो बस यानी कि बढ़ते ही चले जाते हैं, दम नहीं लेते हैं जब तक बिल्कुल ही गोल ना हो जाएं, बिल्कुल गोल। यह मरज आपका अच्छा ही नहीं होने में आता है। तो बच्चों, मजा आया कविता बोलकर आपको? तो कविता में कवि क्या कह रहे हैं? लड़की चांद से कहती है कि आप गोल तो हैं लेकिन थोड़े से तिरछे नजर आते हैं। चांद पूरा नहीं है उस दिन शायद, इसलिए उसे तिरछा या टेढ़ा नजर आ रहा है। फिर लड़की कहती है कि कुल आकाश, सारा का सारा आकाश जो कि तारों से जड़ा हुआ है, उसे आपने पहन रखा है।
चाँद से कहती है कि आपकी पोशाक पूरा आकाश है और आपकी पोशाक में तारे जड़े हुए हैं। देखिए कितनी सुंदर कल्पना है। फिर वह कहती है कि इस पोशाक में से केवल आपका मुँह नज़र आ रहा है, जो कि गोरा चिट्टा है और गोल मटोल है। फिर वह कहती है कि आपने अपनी पोशाक को चारों दिशाओं में सब तरफ़, हर तरफ़ फैला रखा है, लेकिन फिर भी आप थोड़े से तिरछे नज़र आते हैं, टेढ़े नज़र आते हैं। फिर वह चाँद की तारीफ़ भी करती है, कहती है कि आप खूब हैं। उसके बाद वह चाँद पर एक आरोप लगाती है। वह कहती है कि आपने हमें बुद्धू ही समझ लिया है, पूरा का पूरा बुद्धू समझ लिया है कि हमें समझ में नहीं आता कि आपको कोई बीमारी है। किस बीमारी की बात कर रही है वह बच्चों? चाँद के घटने और बढ़ने की। फिर कहती है, जब घटने लगते हैं तो लगातार हर रोज प्रतिदिन घटते ही जाते हैं और जब बढ़ने पर आते हैं तो दम नहीं लेते, थोड़ा सा रुकते नहीं, सांस नहीं लेते, बढ़ते ही चले जाते हैं जब तक कि पूरे के पूरे गोल न हो जाएँ। फिर वह कहती है कि आपको ये बीमारी जो है घटने की और बढ़ने की, ये कभी ठीक नहीं होती। क्या मतलब है कि जब चाँद पूरा गोल हो जाता है उसके अगले ही दिन से फिर से घटना शुरू हो जाता है, और जब घटते घटते पूरा गायब हो जाता है तो उसके ही अगले दिन से फिर से बढ़ना शुरू हो जाता है, धीरे धीरे बढ़ते हुए फिर से पूरा हो जाता है। तो लड़की कहती है आपकी ये जो बीमारी है ये कभी खत्म नहीं होती, ये मर्ज आपका चलता ही जाता है, चलता ही जाता है। आशा है बच्चों आपको कविता बहुत अच्छी लगी होगी। तो मैंने आपसे कहा था कि हम ढेर सारी बातें करेंगे, तो आइए बातें शुरू करते हैं। मुझे बताइए, क्या आप जानते हैं कि चाँद अलग-अलग रूपों में क्यों नजर आता है? कुछ बच्चों को तो जरूर याद होगा, तो बताइए क्या कारण है? हाँ, बिल्कुल सही। ये सब पृथ्वी और चाँद के घूमते रहने के कारण होता है। पृथ्वी सूर्य के और चाँद पृथ्वी के चारों ओर घूमता है। तो चाँद के जितने भाग पर सूर्य की रोशनी पड़ती है उतना ही भाग हमें दिखाई देता है, इसलिए चाँद अलग-अलग आकारों में नजर आता है।
बच्चों, चाँद के अलग-अलग आकारों का एक नाम है। हम उन्हें चाँद की कलाएँ कहते हैं।
बच्चों, आपको पता है कि पृथ्वी के सूर्य के आसपास और अपनी धुरी पर घूमने के कारण ही दिन रात व मौसम बनते हैं।
आप इन चित्रों में देखिए, पहले चित्र में पृथ्वी सूर्य के और चाँद पृथ्वी के चारों ओर घूम रहा है, जिसकी वजह से सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण भी बनते हैं। उसी प्रकार दूसरे में देखिए, दूसरे चित्र में इसमें चाँद के अलग-अलग रूप या कलाएँ नजर आ रही हैं। आप देखिए, जब चाँद पूरा है उस रात पूर्णिमा है और चाँद जब बिल्कुल गायब हो चुका है उस रात अमावस्या है। बच्चों, चाँद का हमारे देश के त्योहारों से गहरा संबंध है। क्या संबंध है? आप कहोगे क्या संबंध है, तो आइए बात करते हैं। क्या आपने कभी ध्यान दिया कि हर वर्ष दिवाली या दीपावली अलग तिथि को होती है? इसका क्या कारण है? आइए जानते हैं। जैसा आप सब जानते हो कि अंग्रेजी या ग्रेगोरियन कैलेंडर में 12 महीने होते हैं। अंग्रेजी कैलेंडर को सूर्य की गति के अनुसार 12 महीनों में बांटा गया है। 12 महीने पता है ना आपको कौन से हैं? जनवरी से लेकर दिसंबर तक। हाँ, तो उसी प्रकार बच्चों, हिंदी कैलेंडर या हमारा देशी कैलेंडर जो है उसे चाँद की गति के अनुसार 12 महीनों में बांटा गया है। ये देखिए, आप चित्र में देख सकते हो, हमारे हिंदू वर्ष के पहले महीने का नाम है चैत्र, जो कि ग्रेगोरियन महीने मार्च के मध्य से शुरू होकर अप्रैल के मध्य तक होता है। उसी प्रकार बाकी सब महीने भी होते हैं। हिंदी के महीने चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, अश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ और फागुन।
बच्चों, उत्तर भारत में इस देशी कैलेंडर का चलन है और उत्तर भारत के ज़्यादातर हिंदू धार्मिक त्योहार इन्हीं तिथियों के अनुसार होते हैं।
तो इन दोनों कैलेंडरों में क्या अंतर है बच्चों? एक हिंदी महीने में भी तीस दिन होते हैं ग्रेगोरियन महीने की तरह, लेकिन इसमें पंद्रह पंद्रह दिन के दो पक्ष होते हैं।
पक्ष यानी दो भाग। जिन दिनों में चाँद बढ़ते बढ़ते पूर्णिमा तक पहुंचता है उसे हम शुक्ल पक्ष कहते हैं, और जिन दिनों में चाँद घटते घटते अमावस्या तक पहुंचता है उन पंद्रह दिनों को हम कृष्ण पक्ष कहते हैं। इस तरह दोनों पक्षों में एक से पंद्रह तक तिथियां होती हैं, जिनके नाम हैं पहली तारीख को एकम, दूसरी को द्वितीया, तीसरी को तृतीया, फिर चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी। इसी प्रकार पंद्रहवें दिन को या पूर्णिमा या अमावस्या होती है। इस चित्र में देखिए आप, पूरा चाँद है, इस रात पूर्णिमा है और फिर धीरे धीरे घटता हुआ वह अमावस्या की ओर जा रहा है। जो अंतिम चित्र आपको दिखाई दे रहा है वह चतुर्दशी का है। अगले दिन अमावस्या होगी और चाँद बिल्कुल नजर नहीं आएगा। तो बच्चों, हमारे सारे त्योहार इन्हीं तिथियों के अनुसार होते हैं। इसीलिए यदि दिवाली को अंग्रेजी महीने के हिसाब से देखें तो वह कभी अक्टूबर में आती है तो कभी नवंबर में आती है, परंतु हिंदी महीने के हिसाब से देखें तो हर त्योहार हमेशा एक ही तिथि को होता है। जैसे दीपावली कार्तिक की अमावस्या को होती है, होली फागुन महीने की पूर्णिमा को मनाई जाती है, जन्माष्टमी जो कि श्री कृष्ण का जन्म दिवस है वह श्रावण के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को मनाया जाता है। तो जी पाठ तो यहाँ पर समाप्त होता है। अब पूछते हैं आपसे कुछ प्रश्न। तैयार हैं आप सब? ठीक है। तो बच्चों बताइए, लड़की को चाँद कैसा नजर आता है? गोल, लंबा, तिरछा या छोटा? क्या उत्तर है? बिल्कुल सही, तिरछा नजर आता है। अगला प्रश्न है बच्चों, चाँद ने कैसी पोशाक पहनी हुई है? अरे अरे, उत्तर मत दीजिए, पहले विकल्प सुनिए। मोतियों जड़ी, तारों जड़ी, हीरे जड़ी या सादी सी पोशाक पहन रखी है? क्या होगा उत्तर? तारों जड़ी। बिल्कुल सही, सबने सही उत्तर दिया। अगला प्रश्न है, चाँद की पोशाक में से क्या नजर आता है? उसके शरीर का कौन सा भाग नजर आता है? पंख, हाथ, आंख या मुंह? क्या नजर आता है बच्चों? चाँद का मुंह नजर आता है। बिल्कुल सही।
आगे देखिए, अब बताइए कि सभी दिशाओं में चाँद क्या फैलाए हुए है? अपने पंख, प्रकाश, अंधेरा या फिर अपनी पोशाक? क्या फैलाया है चाँद ने चारों दिशाओं में? अपनी पोशाक। बिल्कुल सही। उसके बाद है बच्चों, चाँद कब तक बढ़ता चला जाता है? पूरे दिन भर, रात भर, अमावस्या से पूर्णिमा तक, या इनमें से कोई उत्तर सही नहीं है? आपका उत्तर क्या है? अमावस्या से पूर्णिमा तक। बहुत अच्छे। अच्छा ये बताइए कि चाँद ने हमको क्या समझ रखा है? लड़की क्या कहती है कि चाँद ने हमें क्या समझ रखा है? बुद्धू, तेज, इनमें से कोई नहीं, या ये दोनों? क्या समझा है चाँद ने हमें? बुद्धू। लड़की को लगता है कि चाँद ने हमें बुद्धू समझ रखा है। अगला प्रश्न है, लड़की कहती है आपका ये मरज ठीक होने पर नहीं आता। मरज से क्या अभिप्राय है बच्चों? क्या अर्थ है मरज का? मरज का अर्थ है हालांकि, या मरीज, या बीमारी, या ये सब। कौन सा उत्तर है? मरज का अर्थ क्या है? बीमारी। बिल्कुल सही। फिर एक शब्द था कविता में, गोकी। गोकी से क्या अभिप्राय है? गोकी का अर्थ है जबकि, या परंतु, या हालांकि, या चरित्र। बच्चों, गोकी का अर्थ है हालांकि। जी हाँ। अच्छा, आपको कवि याद है? कविता के कवि कौन हैं? प्रेमचंद, शमशेर बहादुर सिंह, बाबा राव या कोई नहीं? तो उत्तर है शमशेर बहादुर सिंह। उसके अगला प्रश्न अब ध्यान से सुनिए। प्रश्न है, कविता की पंक्ति है, आप पहने हुए हैं कुल आकाश। इसके माध्यम से लड़की क्या कहना चाहती है? इसके लिए भी विकल्प सुनिए। चाँद तारों से जड़ी हुई चादर ओढ़कर बैठा है, या दूसरा विकल्प, चाँद की पोशाक चारों दिशाओं में फैली हुई है। इस पंक्ति का अर्थ इन दोनों में से कौन सा है? क्या सही अर्थ है बच्चों? हाँ, कि चाँद तारों से जड़ी हुई चादर ओढ़कर बैठा है।
चलिए आगे चलते हैं। बच्चों, चाँद शब्द एक संज्ञा है। उसमें यदि हम नी प्रत्यय जोड़ दें तो चांदनी बन जाता है। चांदनी एक विशेषण है। आइए देखें कुछ शब्द और उनसे विशेषण बनाएँ।
उदाहरण देखिए, गुलाब। गुलाब में आपने ई जोड़ दिया तो क्या बन गया? गुलाबी। इसका प्रयोग करिए, जैसे गुलाबी पगड़ी, गुलाबी सूट। अगला शब्द है मखमल। मखमल में भी ई जोड़िए, क्या बन जाएगा? मखमली। मखमली क्या वस्तु हो सकती है? कालीन। कालीन हो सकता है, बिस्तर हो सकता है, चादर हो सकती है, है ना? चलिए अगला शब्द। अगला शब्द है कीमत। कीमत में ई जोड़िए, क्या बनेगा? कीमती। तो कीमती शब्द जोड़िए किसी संज्ञा के साथ। कीमती वस्तु, कीमती वस्त्र या कीमती बर्तन, गहने, कुछ भी हो सकता है। अगला शब्द है बच्चों ठंड। ठंड में ई जोड़िए तो बन जाएगा ठंडी। ठंडी शब्द जोड़िए किसी संज्ञा से, ठंडी बर्फ और ठंडी आइसक्रीम। बहुत अच्छे। फिर जंगल। जंगल में ई जोड़ा बन गया जंगली। तो जंगली कहाँ प्रयोग कर सकते हैं? जंगली जानवर। किसी मनुष्य को भी कई बार उसके बर्ताव के अनुसार हम कह देते हैं तुम तो जंगली मनुष्य हो, है ना? अगला शब्द देखिए, कश्मीर। कश्मीर में जब हम ई जोड़ेंगे तो शब्द बनेगा कश्मीरी। तो कश्मीरी पोशाक, कश्मीरी शॉल, कुछ भी आप बना सकते हो शब्द। बच्चों, कविता में एक शब्द आया था बिल्कुल गोल, उसका क्या अर्थ है आप बता सकते हो? हाँ, एक तो अर्थ है कि एकदम गोल, कोई भी कमी नहीं हो जिसमें। एक और अर्थ भी है बिल्कुल गोल का, चोर चोरी करके गोल हो गया, बिल्कुल गोल हो गया, यानी गायब हो गया। ऐसे और शब्द सोचिए जिनके दो अलग अर्थ हो सकते हैं। एक मैं आपको बताती हूँ, शब्द है कनक। कनक का क्या अर्थ होता है? गेहूँ, सभी को पता है। और क्या अर्थ हो सकता है? कनक बच्चों सोने को भी कहते हैं, सोना जो कि एक धातु है जिससे हम गहने बनाते हैं, ठीक है। फिर शब्द है उत्तर। उत्तर के दो अर्थ तो आपको बताने पड़ेंगे, ये तो बहुत आसान है।
एक क्या होती है? दिशा। उत्तर दिशा का नाम है। और दूसरा उत्तर यानी प्रश्न का उत्तर, जवाब। ठीक है? एक और शब्द है बच्चों, अंबर। अंबर किसे कहते हैं हम? आकाश। हाँ, आकाश को हम अंबर कहते हैं, लेकिन इसके साथ साथ हम वस्त्र को भी अंबर कहते हैं। समझे? तो अब अंत में मैं आपसे एक विशेष प्रश्न पूछना चाहती हूँ। ध्यान से सुनिए। क्या आप बता सकते हैं कि लड़की चाँद से किस दिन बातें कर रही होगी? सोचकर अंदाजा लगाइए कि कौन सी तिथि होगी कि उसे चाँद टेढ़ा नजर आ रहा था। आपको मैंने बताया है, हिंदी महीने में दो पक्ष, दोनों में पंद्रह पंद्रह दिन। तो आपने बताना है कौन से पक्ष की कौन सी तिथि को लड़की बातें कर रही होगी चाँद से। आपस में बात करिए अपने मित्रों के साथ और उत्तर खोजिए। अब पाठ समाप्त होता है। नमस्कार।